Hi friends, welcome to our channel. Friends, आप देख रहे हो Grbsolutions4all। Friends, आज हम लोग बात करते हैं Orissa की Cut off के बारे में। 2015 की फाइनल अलॉटमेंट आपको हर फोर्स के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर में बताएंगे। तो दोस्तों, 2015 और 2018 के एग्जामिनेशन बहुत अंतर हो गया। उसमें आपको 2015 में आपको अपना लैंग्वेज में लिख सकता था एग्जामिनेशन। अभी जो है सिर्फ और सिर्फ जो है आपको हिंदी या इंग्लिश में आपको एग्ज़ाम लिखने के लिए दिया गया। तो आप कंफर्म कर लो कि आपको इंग्लिश में ही लिखना है या हिंदी में लिखना, दोनों लैंग्वेज आप चूज़ कर लो और चूज़ करके जो है आप पढ़ाई करो। अगर आप जो है SSC GD के लिए इंग्लिश मटेरियल चाहते हो, मतलब इंग्लिश मीडियम का मटेरियल चाहते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, उससे आप ख़रीद सकते हो। ये जो है हमारा एकेडमी से बनाया गया मटेरियल है, तो बहुत अच्छा रहेगा। तो दोस्तों आप ट्राई कर सकते हो। तो, तो दोस्तों अभी मैटर में चलेंगे। तो अभी अपना Cut off के बारे में हम देखेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप स्टेट कोड जो है 26 Orissa का है, तो Orissa की final cut off के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात कर रहे हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि यहाँ पे जी एन और ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे तो बॉर्डर नहीं लिखे रहेगा, तो जी मतलब जनरल एरिया, ठीक है, जहाँ पे आपको नक्सल नहीं है, बॉर्डर अफेक्टेड नहीं है, वो उस चीज़ के बारे में जी मतलब जनरल, मतलब शांत एरिया को जी बोला जाता है। उसके बाद में एन मतलब कि नक्सल अफेक्टेड एरिया, ठीक है। तो हर डिस्ट्रिक्ट का अलग-अलग दर्जा दिया हुआ है। अगर आपका, आ, प्लेस जो है नक्सल अफेक्टेड नहीं है तो आप जो है नक्सल अफेक्टेड के अंदर में नहीं आओगे, तो जनरल एरिया में आएगा। तो ये कंफ्यूजन आपको क्लियर हो गया बोल के मैं समझ रहा हूँ। और उसके बाद में हम लोग सबसे पहले देखेंगे BSF के बारे में। तो BSF जनरल एरिया का और कैटेगरी 9 का, मतलब ओसी कैंडिडेट के लिए लोएस्ट मार्क जो है 49 मार्क्स, मतलब जिसका 49 मार्क्स आया 2015 में उसको BSF मिला। उसके बाद में नक्सल अफेक्टेड एरिया में 44 मार्क्स का बंदा का जो है आया हुआ है, ठीक है। और उसके बाद में बात करेंगे एससी बंदा के लिए 45 और एसटी और सॉरी एससी में नक्सल अफेक्टेड एरिया के लिए 38 और उसके बाद में एसटी में जनरल एरिया के लिए 47 और नक्सल अफेक्टेड एरिया के लिए 45। और उसके बाद में देखेंगे ओबीसी कैंडिडेट के लिए जनरल एरिया में 48 और नक्सल अफेक्टेड एरिया में 43। और उसके बाद में देखेंगे आपकी एक्स सर्विसमैन का, एक्स सर्विसमैन के यहाँ पे कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट हुआ है BSF के बारे में। तो BSF की आपको समझ गया होगा कि Orissa में कितना Cut off आया। और उसके बाद में देखेंगे कि CISF के बारे में। तो दोस्तों ये CISF की जनरल कैटेगरी और जनरल एरिया में 47 और उसके बाद में नक्सल अफेक्टेड एरिया में 35, बहुत ही कम आया 35 नक्सल अफेक्टेड एरिया में। और उसके बाद में जो है एससी के लिए जनरल एरिया के लिए 39 और नक्सल अफेक्टेड एरिया के लिए 33। और उसके बाद में आपकी जनरल एरिया का एसटी बंदा के लिए 44 और नक्सल अफेक्टेड एरिया बंदा के लिए 41। और उसके बाद में ओबीसी कैंडिडेट का जनरल एरिया वाला का 45 और उसके बाद में नक्सल अफेक्टेड एरिया वाला का 34। और उसके बाद में आपकी एक्स सर्विसमैन का यहाँ पे कोई नहीं है। और उसके बाद में फोर्स आता है CRPF का, तो यहाँ से CRPF का आता है। CRPF में जनरल एरिया में और जनरल कैंडिडेट के लिए 47 मार्क्स और उसके बाद में CRPF Naxal affected area general candidate के लिए 35 और उसके बाद में एससी कैंडिडेट जनरल एरिया के लिए 37, नक्सल एरिया के लिए 33 और उसके बाद में एसटी कैंडिडेट के लिए जनरल एरिया के लिए 45 और नक्सल अफेक्टेड एरिया के लिए 41। और उसके बाद में आपको ओबीसी कैंडिडेट के लिए जनरल एरिया के लिए 46 और नक्सल अफेक्टेड एरिया के लिए 35। और उसके बाद में हम लोग देखा जाएगा तो यहाँ पे एक्स सर्विसमैन कोई नहीं है, तो ठीक है, तो एक्स सर्विसमैन कोई अप्लाई नहीं किया होगा इसलिए जो है यहाँ पे दिया नहीं है। और उसके बाद में हम लोग देखेंगे कि SSB जनरल एरिया के लिए जनरल कैंडिडेट के लिए 46 और उसके बाद में आपके नक्स नक्सल एरिया के लिए 35 SSB का, और उसके बाद एससी कैंडिडेट के लिए 36 general area, Naxal affected area के लिए 33। एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपको देखा जाएगा तो 43 और नॉर्मल मतलब नक्सल अफेक्टेड एरिया के लिए 40। और उसके बाद में आपको देखा जाएगा तो ओबीसी कैंडिडेट के लिए SSB का जनरल एरिया में मतलब जनरल एरिया मतलब नॉर्मल एरिया में आपको 45 और नक्सल अफेक्टेड एरिया के लिए 34। और उसके बाद में आपकी एक्स सर्विसमैन कोई नहीं। अभी आते हैं ITBP का। तो दोस्तों ITBP में जनरल कैंडिडेट के लिए जनरल एरिया में 46 और नक्सल अफेक्टेड एरिया के लिए 36, उसके बाद में एससी के लिए 36 नॉर्मल एरिया और नक्सल अफेक्टेड एरिया में यहाँ पे कोई नहीं है जॉब का। और उसके बाद में जीरो है तो फिर कोई नहीं होगा। और उसके बाद में जो है मतलब कि ITBP एसटी कैंडिडेट के लिए 42 जनरल एरिया का और नक्सल अफेक्टेड एरिया का 40। उसके बाद में आपका आता है ओबीसी कैंडिडेट का, ओबीसी कैंडिडेट का 45 और नक्सल अफेक्टेड एरिया का 37। उसके बाद में हम लोग जो है यहाँ पे एक्स सर्विसमैन कोई भरा नहीं है, ठीक है। और उसके बाद में जो है असम राइफल का हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे जनरल कैंडिडेट का जनरल एरिया का 53 और नक्सल अफेक्टेड एरिया का 44। और नीचे जाएंगे तो देखेंगे कि आपकी एससी कैंडिडेट जनरल एरिया का 48 और नक्सल अफेक्टेड एरिया का 38। और उसके बाद में आपकी एसटी कैंडिडेट का 47 और नक्सल अफेक्टेड एरिया का 46। उसके बाद में ओबीसी कैंडिडेट का 49 नक्सल अफेक्टेड एरिया का और जनरल एरिया का 0 0।
ये Cut off है। तो दोस्तों मैं समझता हूँ कि आप लोग को समझ गया होगा। और साथ ही साथ जो है आप ग्रैंड टेस्ट और टॉपिक वाइज टेस्ट लिखना चाहते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप जो है डाउनलोड करके आप लिख सकते हो। फिर मिलते हैं एक के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।